शिक्षक भर्ती super tet के लिए computer के 75 क्वेश्चन का ये वीडियो रहेगा। मात्र 15 मिनट में आप 75 क्वेश्चंस को पढ़ पाएंगे। अधिक समय न लेते हुए स्टार्ट करते हैं हम इस वीडियो को। क्वेश्चन नंबर 1 से 75 तक चलेंगे। साथ ही साथ बता दें, एक अट्ठावन मिनट का वीडियो अपलोड हुआ है जिसमें हमने कंप्लीट jivan kaushal को कराया है। अगर आपने नहीं देखा, जल्दी से कमेंट बॉक्स में जाएं, नीले कलर का लिंक मिलेगा, क्लिक करके देखें और नोट्स बनाएं। पहला प्रश्न आपके सामने, computer का पिता या जनक किसे माना जाता है? क्वेश्चन नंबर एक उत्तर हो जाएगा यहाँ पर Charles Babbage, option number B में दिया है। चार्ल्स बेबेज को computer का पिता या जनक कहा जाता है। दूसरा प्रश्न है, इलेक्ट्रॉनिक computer का आविष्कार किसने किया? L M Turing, Carl Benz, Thomas Alva Edison या फिर एडवर्ड टेलर। दूसरे प्रश्न का उत्तर होगा यहाँ पर डॉक्टर एल एम ट्यूरिंग के द्वारा इलेक्ट्रॉनिक computer का आविष्कार किया गया। computer में प्रयुक्त माउस की बॉडी लगभग 40 वर्ष पूर्व बनाई गई थी। उस समय किसकी बनाई गई थी? एल्युमिनियम की, प्लास्टिक की, इस्पात की या फिर लकड़ी की? शुरुआत में जब माउस बना था तो उसको लकड़ी का बनाया गया था। यहाँ पर आपका डी विकल्प सही हो जाएगा। computer के बारे में चार स्टेटमेंट दिए हैं, आपको पहचानना है कौन कौन से स्टेटमेंट सही हैं। क्वेश्चन नंबर चार, तो computer आंकड़ों के भंडारण वाली एक भंडारण वाली एक सक्षम युक्ति है, विश्लेषण करने के लिए सक्षम है, गोपनीयता बनाए में रखने में सक्षम है और कभी-कभी वायरस द्वारा आक्रामित भी होती है। तो यहाँ पर आपका डी विकल्प सही हो जाएगा। साधारण शब्दों में नेटवर्कों का नेटवर्क क्या कहलाता है? प्रश्न संख्या पाँच, इंटरनेट कहते हैं नेटवर्कों के नेटवर्क को। यहाँ पर आपका डी विकल्प सही होगा। क्वेश्चन नंबर छह देखिएगा, इंटरनेट क्या है? तो मछली पकड़ने का जाल इंटरनेट नहीं होगा। यहाँ पर उत्तर होगा computer पर आधारित अंतर्राष्ट्रीय सूचनाओं का तंत्र इंटरनेट है। भारत ने सुपर computer परम का निर्माण किया, चेन्नई में, बेंगलोर में, दिल्ली में या फिर पुणे में? उत्तर होगा यहाँ परम, डी विकल्प सही हो जाएगा। भारत के सर्वप्रथम स्वदेशी विकसित computer का नाम क्या है? क्वेश्चन नंबर आठ, परम, ऑप्शन नंबर डी यहाँ पर करेक्ट होगा। क्वेश्चन नंबर नौ, निम्नलिखित में से कौन सी भाभा परमाणु अनुसंधान केंद्र द्वारा विकसित सुपर computer परियोजना है? अनुपम परियोजना जो है ये भाभा परमाणु अनुसंधान केंद्र द्वारा विकसित सुपर computer परियोजना है। सुपर computer के लिए शब्द परास, शब्द लंबाई की परास कितनी होती है? क्वेश्चन नंबर दस में आपका उत्तर हो जाएगा चौंसठ बिट तक होती है। क्वेश्चन नंबर ग्यारह, किस प्रकार के कंप्यूटरों का सर्वाधिक प्रयोग किया जाता है? Super computer, mini computer, mainframe computer या फिर माइक्रो computer? उत्तर होगा यहाँ पर माइक्रो computer, अर्थात ऑप्शन नंबर डी। निम्न लेजर किस्मों में से कौन लेजर प्रिंटर में प्रयुक्त होती है? Dye laser, semiconductor laser, excimer laser या फिर गैस लेजर?
सही जवाब होगा प्रश्न संख्या 12 के लिए semiconductor laser. Question number 12 की अगर बात करें, उत्तर हो जाएगा यहाँ पर सेमीकंडक्टर लेजर, अर्थात इसका ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। डेस्कटॉप छपाई के लिए आमतौर पर किस प्रिंटर का प्रयोग किया जाता है? प्रश्न संख्या 13। आप जब प्रिंटर के प्रकार हम आपको पढ़ाएंगे थ्योरी वाले वीडियोस में तो आपको ये सारी चीज़ें और अच्छे से क्लियर होंगी। फिलहाल इस प्रश्न का उत्तर हो जाएगा लेजर प्रिंटर का प्रयोग किया जाता है आमतौर पर। अगला प्रश्न है, इंटरनेट पर डब्ल्यू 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 का अर्थ क्या होगा? प्रश्न संख्या 14। उत्तर होगा यहां पर world wide web, option number C के साथ। माइक्रोवेव ओवन में जिस माइक्रोवेव ट्यूब का उपयोग होता है वह है? प्रश्न संख्या 15। उत्तर हो जाएगा यहां पर मैग्नेट्रॉन ट्यूब का प्रयोग किया जाता है, ऑप्शन नंबर सी के साथ जाएंगे। कंप्यूटर में स्मृति के प्रकार हैं सेमीकंडक्टर, मैग्नेटिक, ऑप्टिकल, सर्वर। देखिए सर्वर कोई स्मृति नहीं होगा तो यहां पर ये हटा दीजिए, बाकी यहां पर 1 2 4 इसका सही जवाब हो जाएगा। कंप्यूटर की स्मृति का मापन किया जाता है। क्वेश्चन नंबर 17, बिट्स के द्वारा किया जाता है कंप्यूटर की स्मृति का मापन। द्वि आधारित बाइनरी संख्याएं कौन-कौन होती हैं जिनका प्रयोग कंप्यूटर में किया जाता है? उत्तर होगा यहाँ पर 0 और 1 का प्रयोग किया जाता है, पहला विकल्प सही हो जाएगा। डीवीडी क्या है? क्वेश्चन नंबर 19, डीवीडी का फुल फॉर्म होगा digital video disc, option number B के साथ जाएंगे। एक बाइट कितने बिट्स के बराबर होता है? प्रश्न संख्या 20। एक बाइट 8 बिट्स के बराबर होता है, पहला ऑप्शन सही होगा। यहां पर आप पढ़ पाएंगे बिट, किलोबाइट एक के बी एक हज़ार चौबीस बाइट्स के बराबर, एक मेगाबाइट एक हज़ार चौबीस किलोबाइट के बराबर। इसको आप नोट कर लीजिएगा। कंप्यूटर में शब्द की लंबाई नापी जाती है, बिट्स में नापी जाती है, पहला विकल्प इसका सही हो जाएगा। कंप्यूटर की भाषा में एक मेगाबाइट में कितने बाइट होते हैं? क्वेश्चन नंबर 22 का उत्तर हो जाएगा यहां पर दस लाख अड़तालीस हजार पांच सौ छिहत्तर। पद एमबी का प्रयोग किया जाता है, एमबी का फुल फॉर्म आपसे पूछा जा रहा है। एमबी मतलब मेगाबाइट्स, यहां पर बी ऑप्शन सही हो जाएगा। निम्न में से कौन कंप्यूटर हार्डवेयर नहीं है? क्वेश्चन नंबर 24। तो कंपाइलर जो है ये हार्डवेयर नहीं है, बाकी यहाँ पर हार्डवेयर है। हार्डवेयर वो होते हैं जिनको हम छू सकें, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 25 देखिएगा, कंप्यूटर का सबसे महत्वपूर्ण भाग कौन सा होता है? सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट, सीपीयू। अगला प्रश्न है, निम्न में से कौन सा सॉफ्टवेयर शब्द संसाधन में प्रयोग किया जाता है? शब्द संसाधन में page maker, word star, MS Word, उपरोक्त सभी। तो क्वेश्चन नंबर 26 का उत्तर होगा उक्त सभी, ऑप्शन नंबर डी के साथ। आधुनिक कंप्यूटरों का लघु रूपकरण संभव हो सका है किसके प्रयोग से?
क्वेश्चन नंबर 27 में उत्तर हो जाएगा समाकलित परि, परिपथ चिप्स के प्रयोग से आधुनिक कंप्यूटरों का लघु रूपकरण संभव हो सकता है, क्योंकि पहले कंप्यूटर में चिप्स का प्रयोग नहीं किया जा सका था। ठीक है, जैसे जैसे आविष्कार हुआ चिप के प्रयोग से इसको हम मतलब कम जगह में, आप देख पा रहे होंगे लैपटॉप को आप सिंपल सा बैग में रख करके ले जा सकते हैं। उसी तरीके से कंप्यूटर को लघु लघु मतलब छोटे उपकरण के रूप में हम प्रयोग कर सकते हैं, ला सकते हैं। कंप्यूटर में उपयोग आने वाली आईसी चिप्स किसकी बनी होती है? क्वेश्चन नंबर 28, सिलिकॉन का प्रयोग किया जाता है। यहाँ पर आपका पहला विकल्प सही हो जाएगा। सेम क्वेश्चन है, यहाँ पर भी आप, आपका उत्तर जाएगा सिलिकॉन के साथ। वह युक्ति जिसके द्वारा आंकड़ों को टेलीफोन के माध्यम से बाइनरी सिग्नलों की सहायता से भेजा जाता है उसको क्या कहते हैं? क्वेश्चन नंबर 30, मॉडेम कहा जाता है। ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। रोम मेमोरी है, रोम का फुल फॉर्म क्या होता है? रीड ओनली मेमोरी, मतलब केवल पढ़ने के लिए। तो उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए के साथ। कंप्यूटर की स्थायी स्मृति को क्या कहते हैं? RAM, ROM, CPU, CD ROM. RAM का फुल फॉर्म क्या होता है? Read sorry read only memory RAM का फुल फॉर्म रोम का होता है, और रैम का होता है रैंडम एक्सेस मेमोरी, इसका होता है रैंडम एक्सेस, इसका होता है रीड ओनली मेमोरी। जो स्थायी स्मृति होती है वो होती है आपकी रोम। अगला प्रश्न देखिएगा, कंप्यूटर के संदर्भ में रैम का क्या तात्पर्य है? अभी अभी हमने आपको बताया रैंडम एक्सेस मेमोरी, यहाँ पर बी विकल्प सही हो जाएगा। आउटपुट युक्ति नहीं है प्रश्न संख्या 34 में। कैमरा जो है ये आउटपुट युक्ति नहीं है, तो यहाँ पर 34 के लिए डी ऑप्शन सही होगा, ये इनपुट के अंतर्गत आता है। वर्ड प्रोसेसर स्प्रेडशीट उदाहरण हैं सिस्टम सॉफ्टवेयर के, एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर, प्लेटफॉर्म सॉफ्टवेयर या फिर इनमें से कोई नहीं। क्वेश्चन नंबर 35 में आपका उत्तर हो जाएगा एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर के उदाहरण है वर्ड प्रोसेसर और स्प्रेडशीट। कोबोल क्या है? क्वेश्चन नंबर 36 की बात करें तो कोबोल एक कंप्यूटर भाषा है, यहाँ पर आपका बी ऑप्शन सही हो जाएगा। कौन सी कंप्यूटर की भाषा नहीं है? बेसिक, सी, फोर्ट्रॉन कंप्यूटर की भाषा है, फास्ट कंप्यूटर की भाषा नहीं है। क्वेश्चन नंबर 30, कंप्यूटर की भाषा नहीं है। क्वेश्चन नंबर 30 के लिए उत्तर करें। रोम जो है ये भाषा नहीं है, यहाँ पर बाकी सभी भाषाएं हैं जावा, सी प्लस प्लस और पास्कल। निम्नलिखित में से वैज्ञानिक कंप्यूटर भाषा कौन सी है? क्वेश्चन नंबर उनतालीस, फोर्ट्रॉन जो है ये वैज्ञानिक कंप्यूटर भाषा है, सी विकल्प के साथ आएंगे। कंप्यूटर में पासवर्ड सुरक्षा करता है, पासवर्ड जो आप लगाते हैं क्या वो त्रुटियों से सुरक्षा कर पाएगा? क्या वो पुराने पड़ने से बचा पाएगा? नहीं। तंत्र के अनाधिकृत अभिगमन से सुरक्षा करता है, यहाँ पर आपका सी विकल्प सही होगा। डिजिटल कंप्यूटर किस सिद्धांत?
क्वेश्चन नंबर इकतालीस है, डिजिटल computer किस सिद्धांत पर कार्य करता है? तो ये गणना के सिद्धांत पर कार्य करता है, यहाँ पर पहला विकल्प सही हो जाएगा। निम्न में से कौन एक computer आंकड़ों की त्रुटियों को प्रदर्शित करता है? चिप, बाइट, बग या फिर बिट। computer में जो त्रुटियां होती हैं उनको हम बग कहते हैं, सी विकल्प के साथ जाएंगे। ओएमआर का फुल फॉर्म पूछा जा रहा है, जो ओएमआर आप फिल करते हैं परीक्षाएं जो वनडे एग्जाम होते हैं उसमें, तो ओएमआर का फुल फॉर्म होता है ऑप्टिकल मार्क रीडर। पहला विकल्प यहाँ पर तैंतालीस के लिए सही होगा। क्वेश्चन नंबर चवालीस, आईआरसी का तात्पर्य क्या है? यानी आईआरसी का फुल फॉर्म क्या होगा? क्वेश्चन नंबर चवालीस की अगर बात करें, इंटरनेट रिले चैट कहते हैं इसको, तो इसका बी ऑप्शन सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर पैंतालीस दिखेगा, सी ए डी का तात्पर्य क्या है? Computer एडेड डिजाइन, अर्थात यहाँ पर बी विकल्प सही होगा। क्वेश्चन नंबर छियालीस, शासन के लिए कंप्यूटरों के प्रयोग को कहा जाता है? ई गवर्नेंस कहा जाता है, यहाँ पर आपका डी ऑप्शन सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सैंतालीस में पूछा गया, computer अपनी शक्ति प्राप्त करता है गति से, शुद्धता से, स्मृति से, सभी से। तो इन सभी से प्राप्त करेगा अपनी शक्ति, क्योंकि अगर स्मृति ही नहीं होगी, मेमोरी ही नहीं होगी, तो फिर कैसे मजबूती, गति भी जरूरी है, शुद्धता भी जरूरी है, तो ये सभी इसके उत्तर हो जाएंगे। वीडियो मेल से हम क्या भेज सकते हैं? क्वेश्चन नंबर अड़तालीस, वीडियो मेल से हम क्लिप्स, मैसेज और ग्राफिक्स इन सभी को भेजा जा सकता है। डी उत्तर सही हो जाएगा। डेटा का एक वचन क्या होता है? डेटम हो जाएगा, पहला ऑप्शन सही होगा। क्वेश्चन नंबर पचास, एमएस वर्ड उदाहरण है, माइक्रोसॉफ्ट वर्ड किसका उदाहरण है? क्वेश्चन नंबर पचास, यह एक एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर का उदाहरण है। क्वेश्चन नंबर इक्यावन देखिएगा यहाँ पर, निम्न में से कौन इनपुट डिवाइस है? हाँ, इस नंबर पे मैसेज करके आप नोट्स के लिए मंगवा सकते हैं मिनिमम चार्जेस में। पूछा गया इनपुट डिवाइस कौन सी है? क्वेश्चन नंबर इक्यावन में ये सभी इनपुट डिवाइस हैं। इक्यावन का आपका यहाँ पर डी विकल्प सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर अगला देखिएगा, लाइट पेन क्या है? लाइट पेन, देखिए लाइट पेन जो होता है ये एक प्रकार का पॉइंटिंग डिवाइस है, ठीक है। आप इसको इसके बारे में और अधिक पढ़ लीजिएगा सर्च करके, ठीक है। ये एक पॉइंटिंग डिवाइस है, चार्जिंग वाला भी लाइट पेन आता है, ठीक है। चार्ज करके आप इसका प्रयोग कर सकते हैं, आपको अमेजान पे मिल जाएगा आराम से। अगला प्रश्न देखिएगा, computer में डेटा किसे कहा जाता है? और लाइट पेन जो है एक इनपुट डिवाइस है।
क्वेश्चन नंबर तिरपन, उत्तर होगा यहाँ पर चिन्ह और संख्यात्मक संख्यात्मक सूचना को ही डेटा कहेंगे हम। क्वेश्चन नंबर चौवन, कंप्यूटर का मूल कार्य क्या होता है? Arithmetic operation, logical operation, storage व पुनः प्राप्त करना या फिर उपरोक्त सभी। उत्तर होगा यहाँ पर उपर्युक्त सभी। कंप्यूटर की दो प्रमुख चिपी चिप कौन सी हैं? प्राइमरी, माइक्रो प्रोसेसर, दोनों या फिर कोई नहीं। उत्तर होगा यहाँ पर पचपन के लिए ऑप्शन नंबर सी के साथ ए और बी दोनों। प्रश्न संख्या छप्पन है, प्रथम गणना यंत्र कौन सा है? कैलकुलेटर, डिफरेंस इंजन, अबेकस या फिर घड़ी। उत्तर होगा अबेकस, ऑप्शन नंबर सी के साथ। चीन में इसका आविष्कार हुआ। कंप्यूटर के किस भाग को आप देख व छू सकते हैं? पेरीफेरल। सॉफ्टवेयर को हम देख और छू नहीं सकते, ठीक है, लेकिन जो आपका हार्डवेयर होता है उसको हम छू सकते हैं, महसूस कर सकते हैं, जैसे आपका प्रिंटर हो गया, ठीक है, और भी बहुत सारे उपकरण हैं जिनको हम छू सकते हैं। तो यहाँ पर आपका उत्तर हो जाएगा सत्तावन के लिए ऑप्शन नंबर ए के साथ। यूजर इंटरफेस से क्या तात्पर्य है? क्वेश्चन नंबर अट्ठावन, यूजर को जो स्क्रीन पर दिखाई देता है और वह उसका कैसे प्रयोग कर सकता है। कंप्यूटर की बुनियादी संरचना का विकास किया गया किसके द्वारा? John Mauchly, Jacquard, Charles Babbage, Blaise Pascal. प्रश्न संख्या उनसठ, चार्ल्स बेबेज इस प्रश्न का आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी के साथ। वर्कशीट में कुल कितनी रो होती हैं? प्रश्न संख्या साठ, पैंसठ हजार पाँच सौ छत्तीस रो और दो सौ छप्पन कॉलम होते हैं। यहाँ पर उत्तर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर एक मिनट, हाँ सही है, ठीक है। यहाँ पर जब आपसे रो पूछे तो पैंसठ हजार पाँच सौ छत्तीस, कॉलम पूछे तो दो सौ छप्पन। क्वेश्चन नंबर इकसठ देखिएगा, इकसठवां प्रश्न है, एक डीवीडी उदाहरण है, किसका उदाहरण है डीवीडी? क्वेश्चन नंबर इकसठ में आपका उत्तर हो जाएगा ये ऑप्टिकल डिस्क डिवाइस का उदाहरण है, ठीक है। आगे बढ़ेंगे, प्रश्न संख्या बासठ के लिए पूछा गया यहाँ पर कि फॉर्ट्रॉन क्या है? File transmission, format transmission, translation, formula translation या फिर फ्लॉपी ट्रांसलेशन। क्वेश्चन नंबर बासठ में उत्तर हो जाएगा फार्मूला ट्रांसलेशन। भारत में निर्मित परम कंप्यूटर किस प्रकार का कंप्यूटर है?
सुपर कंप्यूटर है परम कंप्यूटर। वन के बी कितने बाइट के बराबर होता है? प्रश्न संख्या चौंसठ, एक हजार चौबीस बाइट के बराबर होता है। पहला ऑप्शन सही हो जाएगा। ओसीआर का फुल फॉर्म क्या है? प्रश्न संख्या पैंसठ, उत्तर होगा यहाँ पर ऑप्शन नंबर बी के साथ। सीपीयू का पूरा नाम क्या है? Central processing unit. E commerce क्या है? प्रोडक्ट व सर्विस को इंटरनेट द्वारा खरीदना और बेचना ही ई कॉमर्स कहलाता है। छोटे व सुविधाजनक कंप्यूटर जो यात्रा करने वालों के लिए उपयोगी होते हैं उन्हें क्या कहते हैं? लैपटॉप कहते हैं उनको। सबसे तेज कंप्यूटर कौन सा है? क्वेश्चन नंबर नब्बे, नब्बे कहाँ से आ गया? अड़सठ के बाद उनहत्तर होना चाहिए था, ठीक है। चलिए बताइएगा सबसे तेज कंप्यूटर कौन सा होता है? तो सुपर कंप्यूटर। क्वेश्चन नंबर अगला सत्तर, माइक्रो प्रोसेसर किस पीढ़ी का कंप्यूटर है? चतुर्थ पीढ़ी का कंप्यूटर है माइक्रो प्रोसेसर। गणना संयंत्र एबेकस का आविष्कार किस देश में हुआ? कमेंट बॉक्स में लिखिएगा क्योंकि अभी भी हमने आपको वीडियो में बताया है। कंप्यूटर के विकास में सबसे ज्यादा योगदान किसका रहा? क्वेश्चन नंबर बहत्तर, वान न्यूमान का सबसे ज्यादा योगदान रहा। चुंबकीय डिस्क पर किस पदार्थ की परत होती है? आयरन ऑक्साइड की परत होती है। क्वेश्चन नंबर चौहत्तर, ये भी हम आपको करा चुके हैं। डिजिटल कंप्यूटर किस सिद्धांत पर कार्य करता है? तो गणना के सिद्धांत पर कार्य करता है। प्रश्न संख्या पचहत्तर, निम्नलिखित में से क्या स्टोरेज डिवाइस का उदाहरण नहीं है? प्रश्न संख्या पचहत्तर, रैम जो है स्टोरेज डिवाइस का उदाहरण नहीं है। jivan kaushal के वीडियो का लिंक यहाँ पर हमने लगा दिया है, जल्दी से आप क्लिक करें और देखें, ठीक है। यहाँ पर वो वीडियो देखिए आपको दिख रहा होगा और यहाँ पर भी एक वीडियो दिख रहा होगा, क्लिक करके आप देखें। एक ही वीडियो में अट्ठावन मिनट की वीडियो में कंप्लीट jivan kaushal करा दिया गया है। थैंक यू सो मच इस वीडियो को अंत तक देखने के लिए। मिलते हैं अगले वीडियो में।